कल हमने डिसकस किया था rational number और irrational number rational number कौन से जिन्हें हम P by Q की form में represent कर सकते हैं the numbers that can be represented in P by Q form and where Q is not equal to 0 और irrational numbers जिन्हें हम P by Q की form में represent नहीं कर सकते और उसके बाद मैं आपसे example पूझा था कि irrational number का मुझे example बताईए example से पहले इस topic को और अच्छे से समझने के लिए मैं आपको समझाता हूँ decimal expansion जैसे ही clear होगा तो आपको rational और irrational number बहुत अच्छे से समझ में आएंगे हम start करते हैं decimal expansion decimal expansion होता गया जैसे 1 by 2 जब आप 1 by 2 को divide करते हो तो answer क्या होता है 0.5 देख लेते हैं 2, 1, 0.5, 10 so 1 by 2 is 0.5 so decimal expansion of 1 by 2 is 0.5 1 by 2 की decimal expansion क्या होगी 0.5 similar way में अगर मैं आप से पुछ हूँ 1 by 5 की decimal expansion क्या होगी तो आप divide करेंगे हैं और answer क्या होगा 0.2 चेक कर लेते हैं 5, 1, 0, decimal, 2 so 1 by 5 is 0.2 similar way में अगर मैं आप से पूछ हूँ मुझे बताईए 1 by 3 की decimal expansion क्या होगी तो आप जल्दी से calculate कीजिए और मुझे answer दीजिए 1 by 3 की decimal expansion क्या होगी चलिए देखने हैं 1 by 3 जब आप divide करेंगे तो इसके decimal expansion क्या होगी 3, 1, 0, decimal, 0, 3, 9, 1, 0, 3, 9, 1, 0, 3, 9, ये कभी खतम होगा ये कभी खतम नहीं होगा तो इसकी decimal expansion कैसे लिखोगे इस cancer ये तो नहीं है क्योंकि आगे भी numbers हैं और आगे कौन से numbers हैं आगे 3 है तो 1 by 3 को आप लिखोगे 0.333 and dot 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 so on क्योंकि यही चीज़ आगे repeat करेगी so 1 by 3 is 0.333 dot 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 और इसे लिखने के लिए एक और method होता है हमारे पास हम इसे लिख सकते हैं 0.3 और 3 repeat कर रहा है जो चीज़ repeat करें उसके उपरा आप बार लगा दिए so 0.3 bar 1 by 3 के अगर कोई आपसे decimal expansion पूछे या तो आप answer यह देंगे यह देंगे सिरफ 0.333 नहीं लिख सकते हैं वो गलत होगा आपको dot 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 लगाना होगा है बहुत important so 1 by 3 is 0.3 bar suppose किजिए अगर आप दो numbers को divide करते हैं और decimal expansion आती है उनकी 0.252525 and so on means 25 repeat हो रहा है तो आप इसे कैसे लिखेंगे 0.25 और 25 के उपर bar clear decimal expansion हमने सीखा क्या होती है decimal expansion अब decimal expansion के types पढ़ेंगे हम कितने types की decimal expansion होती है क्योंकि आपने देखा कहीं तो remainder 0 आ रहा है कहीं remainder 0 नहीं आ रहा कहीं तो आपका complete answer आ रहा है जैसे 1 by 2 0.5 था लेकिन फिर आपने 1 by 3 calculate किया तो 0.3333 means 0.3 bar आ रहा था तो different types के decimal expansion होती है वही चीज़ेंगे दिसकस करेंगे decimal expansion की first type है terminating second type is non-terminating repeating और इसका एक और नाम है non-terminating recurring third type and non-terminating non-repeating और इसका इक और नाम है non-terminating, non-recurring चलिए अभी नहीं समझते हैं, यह हैं क्या, terminating, terminating decimal expansion means terminate होना, terminate का मतलब क्या होता है, खदम हो जाना, so terminating is, जब decimal, जब आपका remainder 0 होगा, तो decimal expansion होगी terminating, कब, जब remainder 0 होगा, क्योंकि division terminate हो गई है, खदम हो गई है, जैसे example हमने भी discuss किया था, 1 by 2, 1 by 2, answer क्या था, 0.5, और remainder क्या है था, 0, तो अगर आप divide करते हैं, remainder 0 आता है, तो उस decimal expansion को हम कहेंगे, क्या, terminating, क्या कहेंगे, decimal expansion को, terminating, non-terminating repeating, non-terminating repeating, या non-terminating recurring, यह एक ही चीज़े है, इनके दो नाम है, यह कब होगा, non-terminating, बता लग रहा है, खतम नहीं हो रहा है, लेकिन repeat हो रहा है, जैसे, 1 by 3, 1 by 3 को जो आप solve करते हैं, तो क्या आता है, 0.3333, और सो और, remainder 0 नहीं आरहा है, लेकिन 3 repeat कर रहा है, तो यह है, non-terminating, repeating, या non-terminating recurring, अब question आता है, non-terminating, non-repeating क्या है, पता लग रहा है, नाम से, यहां डिजिट रिपीट कर रही थी लेकिन यहां डिजिट रिपीट भी नहीं करेगी जैसे एक्जाम्पल ट्वन्टी टू बाई सेवन पाई जिसे आप बोलते हो जब आप इसे solve करोगे तो 3.14 चलता रहेगा नहीं तो कोई डिजिट रिपीट करेगी और नहीं कभी रिमेंडर जिरुआएगा और भी बहुत सार एक्जाम्पल है रूट 2 क्या होता है 1.414 नहीं तो कभी भी कोई डिजिट रिपीट भी नहीं करेगी और वो खतम भी नहीं होगा कम्प्लीट परफेक्ट स्क्वेर रूट नहीं है वो सिमिलर वे में रूट 3 रूट 3 भी नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है इसका एक्जाम्पल क्या है 1.732 सोन रूट 3 कितना होता है जब आप रूट 3 सोल करते हैं लॉन्ग डिवीजन से जो हमने ग्लास 8 में सीखा था तो आंसर क्या होगा 1.732 सोन तो यह सभी डेसिमल एक्सपेंशन पाई रूट 2 रूट 3 यह सब क्या है नॉन टर्मिनेटिंग नॉनन रिपीटिंग अब आपके मन में क्वेशन आ रहा हूँगा किसे आप अरा पड़ा रहे थे फिर आपने डेसिमल एक्सस्रण क्यों पढ़ाया वीज में क्योंकि रेशनल और इरेशीमल समझने के लिए आप्को decimal expansion आना चाहिए अब देखिए rational और irrational number बहुत easily clear होंगे कैसे अगर कोई भी number आपको चेक करना वो rational है या irrational है तो आप उसकी decimal expansion चेक कीजिए अगर उसकी decimal expansion आती है terminating या non-terminating repeating इन दोनों में से कोई भी तो number rational होगा तो number कौन सा होगा rational इन दोनों के ही केस में इन दोनों के ही केस में number क्या होगा rational यह क्या है rational और यह इन नमबर भी क्या होगा rational सिरफ एक यह decimal expansion है इसके case में number कैसा आता है irrational तो अगर decimal expansion terminating होगी तो भी number rational होगा non-terminating repeating होगी तो भी इर्रैशनल होगा non-terminating non-repeating होगी तब number क्या होगा irrational जैसे one by two आपको बता है one by two क्या है rational है rational क्यों है क्यों कि इसके decimal expansion क्या है terminating one by three वो भी नमबर गया है, rational है, क्यों है क्यों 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 क्य क्या होगा फाइफ वह रैशनल होगा परफेक्ट स्क्वेर्स सब रैशनल होते हैं लेकिन जो परफेक्ट स्क्वेर्स नहीं होगा वह इडरेशनल होगा क्लियर